हेलो एवरीवन, कैसे आप लोग? I hope आप अच्छे होंगे। Welcome to the amazing platform of physics wallah. My name is Om और आप देखना शुरू कर चुके हैं एक प्यारी खूबसूरत सी सीरीज जहां पे हम दस मिनट के अंदर एक कॉन्सेप्ट सीखते हैं और चार नंबर के मार्क्स को सिक्योर करने की कोशिश करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है मेरे भाई number of p pi p pi and number of p pi d pi bonds. आपको प्रीवियस ईयर में ये दिख गया होगा, नहीं तो आपको क्लास में जरूर पढ़ाया गया होगा। आइए देख लेते हैं। बताइए एस ऑर्बिटल, पी ऑर्बिटल और डी ऑर्बिटल में कौन सा ऐसा है जिसकी ताकत है पाई बॉन्ड बनाने की? तो आप कहेंगे कि अरे पाई बॉन्ड बनाने के लिए किसी एक ऑर्बिटल में दो लोब का होना जरूरी है। जिसको नहीं पता वो ये बात जान ले कि पाई बॉन्ड बन ही तब सकता है जब किसी ऑर्बिटल के अंदर मिनिमम टू लोब्स प्रेजेंट हो। क्या टू लोब्स प्रेजेंट हो? जिन बच्चों को लोब नहीं पता उनको बता देता हूं। देखो एस ऑर्बिटल ऐसा हमारा स्फेरिकल, तो सिर्फ ये एक लोब हुआ, सिर्फ एक लोब है। लेकिन पी ऑर्बिटल में देखो भैया एक लोब ये होता है, एक लोब ये होता है, दो लोब। डी ऑर्बिटल में चार लोब होते हैं। तो बताइए क्या एस ऑर्बिटल कभी पाई बॉन्ड बना सकता है? अरे सर जीवन में नहीं बना सकता, क्योंकि उसके पास सिर्फ एक लोब मौजूद है। यहां पर आइए, पी ऑर्बिटल बना सकता है पाई बॉन्ड, डी ऑर्बिटल भी पाई बॉन्ड बना सकता है। पहले यह पता करो कि पाई बॉन्ड बना कौन सकता है, बाकी बात देखते हैं। अगर मान लीजिए, ध्यान दीजिएगा, हमारा जो सेंट्रल एटम है या जो पाई बॉन्ड बनाने वाला है वो अगर सेकंड पीरियड एलिमेंट है, जैसे कि आप ले सकते हो बोरॉन, कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, अगर ये लोग हैं, ध्यान देंगे कृपया, अगर ये लोग हैं तो अगर पाई बॉन्ड बन रहा है सेकंड पीरियड एलिमेंट को यूज, तो कृपया ये बताइए कि पाई बॉन्ड कौन कौन से लोग बनाएंगे। तो आप कहेंगे सेकंड पीरियड एलिमेंट के अंदर तो भैया डी ऑर्बिटल मौजूद ही नहीं होता, सिर्फ एस और पी मौजूद होते हैं किसी ऐसे एटम में जहां पे आपका वैलेंस सेल भैया क्या हो, एस और पी के अलावा कोई मौजूद नहीं। एस ऑर्बिटल तो पाई बॉन्ड ना बनाने के लिए विख्यात है और पी ऑर्बिटल बनाता है, डी ऑर्बिटल भी बनाता लेकिन डी ऑर्बिटल ही मौजूद नहीं है। इसका मतलब हुआ कहीं पे कार्बन दिख जाए, नाइट्रोजन दिख जाए, ऑक्सीजन दिख जाए और वो पाई बॉन्ड बनाते हुए दिख जाए तो गारंटी है कि इन लोगों ने अपनी तरफ से पी ऑर्बिटल दिया होगा पाई बॉन्ड के फॉर्मेशन में। लेकिन अगर लेकिन अगर ये लाइन आप पढ़ लीजिएगा, लेकिन अगर हमारा जो सेंट्रल एटम है या मैं कहूं जो कोई भी पाई बॉन्ड बना रहा है उसका पीरियड नंबर टू से ज्यादा है, तो निश्चित रूप से जैसे मान लीजिए पीरियड नंबर थ्री का है कोई, पीरियड नंबर थ्री का है कोई, तो आप क्या ले सकते हो, फॉस्फोरस ले लो, सल्फर ले लो। ऐसे लोगों के लिए आप क्या बोलते हो कि एस पी डी तीनों मौजूद होंगे, है ना। थर्ड सेल के अंदर एस पी डी तीनों सब सेल्स होते हैं। अगर ऐसी बात है तो आप बताइए कौन कौन से लोग एलिजिबल हैं पाई बॉन्ड के फॉर्मेशन, बताइए। चलिए सर यहां पे तीनों लोग हैं, एस तो कर नहीं सकता, पी और डी कर सकते हैं। इसका मतलब अगर थर्ड पीरियड एलिमेंट है जैसे फॉस्फोरस या सल्फर है और वो पाई बॉन्ड बना रहा है तो भैया पाई बॉन्ड पी ऑर्बिटल भी बना सकता है, डी ऑर्बिटल भी बना सकता है। और हमें अभी यही पता करना होता है कि कब p pi p pi bond बनता है, मतलब कब पी ऑर्बिटल जाकर के पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन करता है और कब डी ऑर्बिटल करता है। तो उसको समझने का ये तरीका रहा। देखिएगा, जैसे H two S O four है, H two S O four की पहले शकल सूरत बनाइए, H two S O four की पहले शकल सूरत बनाइए, तुरंत ये बना लीजिए। यस, आप बताइए कितने पाई बॉन्ड यहाँ पे नजर आ रहे हैं? सर यहाँ पे दो पाई बॉन्ड नजर आ रहे हैं, ठीक है। और इन्हीं के बारे में बताना है कि ये पाई बॉन्ड कैसे बना है, किसने बनाया। तो समझने का तरीका यह है कि जो हमारा सल्फर है वहां पे पहले हाइब्रिडाइजेशन चेक, सेंट्रल एटम का हाइब्रिडाइजेशन आया एस पी थ्री। अगर एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन आया इसका मतलब एक एस और तीनों पी आपस में मिक्स हो गए होंगे और ये मिक्स होकर के सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन कर रहे होंगे। ये पाई बॉन्ड नहीं बना सकते कभी भी, हाइब्रिड ऑर्बिटल्स जो होते हैं वो पाई बॉन्ड नहीं बनाते, ठीक है जी। ये क्या है भैया? हाइब्रिड ऑर्बिटल। कौन सा हाइब्रिडेशन हुआ? एस पी थ्री। तो यहां हमेशा सिग्मा बॉन्ड का ही फॉर्मेशन होगा, S P three hybrid orbital कभी भी पाई बॉन्ड नहीं बनाते। अच्छा, इसका मतलब हुआ कि बाकी के जो दो बॉन्ड बचे हैं उनको बनाने के लिए ये लोग लगे होंगे, ये लोग लगे होंगे। तो होगा क्या कि ये पाई बॉन्ड बनाने के लिए, चलो मान लो ये वाला ऑक्सीजन के साथ बन रहा है, तो इस समय सल्फर ने अपना डी ऑर्बिटल दिया होगा और ऑक्सीजन का तो हमें पता है कि सेकंड पीरियड एलिमेंट है तो हमेशा वो पी ऑर्बिटल ही देता है। तो ये वाला जो पाई बॉन्ड बना था, ध्यान सुनना, ये वाला जो पाई बॉन्ड बना था वहां पे सल्फर ने डी ऑर्बिटल दिया और इस ऑक्सीजन ने पी ऑर्बिटल दिया, तो इसको लिखा जाता है d pi p pi bond. क्या बोला जाता है? D pi p pi bond. इस बॉन्ड का नाम हुआ d pi p pi bond. और इस वाले की भी बात कर लेते हैं, ये वाला जो है दूसरा वाला पाई बॉन्ड, एक डी ऑर्बिटल एक पाई में गया तो दूसरा वाला डी अभी बचा हुआ है, है ना। तो आप क्या कहोगे कि वो वाला डी सल्फर का, ये वाला डी, और ऑक्सीजन तो हमेशा क्या देता है अपना, ऑक्सीजन हमेशा क्या देता है बोलो? हमेशा वो पी ऑर्बिटल देता है। ऑक्सीजन हमेशा पी ऑर्बिटल और सल्फर का पता चला डी ऑर्बिटल देता है, तो यहां पर डी पाई पी पाई, इसी को पी पाई डी पाई भी बोलते हैं। तो आप बोलोगे इसके अंदर दो p pi d pi bonds मौजूद हैं, जहां पर पी ऑर्बिटल ऑक्सीजन ने दिए लेकिन डी ऑर्बिटल सल्फर ने दिए हैं। तो सिंपल सी बात है, अगर कहीं भी एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन है इसका मतलब है एस और पी तो चले गए सिग्मा बॉन्ड बनाने में, बचा हुआ डी है, तो सेंट्रल एटम की तरफ से यहां से कौन जाएगा? डी ऑर्बिटल ही जाएगा। क्लियर है ना? यस। इसी तरीके से अगला ले लीजिए, अगला देखिए क्या है, X I O four, xenon O four. आप बताइए क्या होगा, यहां पर चार पाई बॉन्ड होंगे। कितने? चार पाई बॉन्ड, है ना, चार पाई बॉन्ड होंगे। लेकिन एक सिंपल सी बात है, सिंपल सी बात, ये जो हमारा जेनॉन है वहां पे एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन है। एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन का मतलब पी ऑर्बिटल नहीं जाएगा पाई बॉन्डिंग में। दोबारा सुनना, जेनॉन का पी ऑर्बिटल पाई बॉन्डिंग में नहीं जाएगा क्योंकि वो हाइब्रिडाइज हो चुका है और वो सिग्मा बॉन्ड के फॉर्मेशन में चला गया। तो अब आप बताइए जेनॉन को और कितने बॉन्ड बनाने हैं? चार पाई बॉन्ड बनाने हैं। कितने? चार पाई बॉन्ड। इसका मतलब हुआ इस वाले कंडीशन में, इस वाले कंडीशन में कितने और डी की जरूरत पड़ेगी? चार डी की जरूरत पड़ेगी।
अरे भाई यहां दो ही पाई बॉन्ड थे तो दो डी की जरूरत पड़ी थी एस पी थ्री के बाद, लेकिन यहां एस पी थ्री के बाद आप क्या देखते हो, चार सिग्मा तो बन गए, फोर सिग्मा तो बन गए एस पी थ्री से। जेनॉन ने अपनी तरफ से S P three hybrid orbital देकर के सिग्मा बॉन्ड चार बनवा लिए। क्लियर? अब बचा क्या, चार पाई बॉन्ड ही तो बचे हैं, तो उन फोर पाई bonds को बनाने के लिए आप क्या बोलोगे, क्या यूज होगा? तो आप कहेंगे कि जेनॉन ने इस समय, ध्यान से सुनना, इस समय जेनॉन ने क्या दिए हैं, डी ऑर्बिटल, और ऑक्सीजन ने दिए हुए हैं हर बार p orbital. Oxygen pi bond बनाने के लिए हर बार पी ऑर्बिटल ही दे सकता है। क्यों दे सकता है? क्योंकि वो सेकंड पीरियड एलिमेंट है। ठीक है, तो आप कहोगे कि यहां पर four p pi d pi bonds मौजूद हैं, four p pi d pi bonds मौजूद हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि ऑक्सीजन ने हर बार क्या दिया, चारों पाई बॉन्ड बनाने में उसने पी ऑर्बिटल दिया, और चारों पाई बॉन्ड बनाने में जेनॉन ने अपने डी ऑर्बिटल यूज की। यही है, सिंपल सी बात है ना। अगला P O four three negative, इसी तरीके का है, P O four three negative. बस आपको पता होना चाहिए कितने पाई बॉन्ड हैं, कैसा शकल होती है, कितनी है ना, कितनी खूबसूरत शकल अभी है, देख लो इनकी। ऐसा है, इसका मतलब क्या है, यहां पर तो सिर्फ एक पाई बॉन्ड है, बाकी क्या है एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन। अगर एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन हो चुका है, क्लियर है मामला, देखो सुनना ध्यान से, अगर एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन हो चुका है मतलब पी ऑर्बिटल तो अब पाई बॉन्ड बनाने नहीं जाएगा, किसकी तरफ से, फास्फोरस की तरफ। लेकिन ये जो पाई बॉन्ड बन रहा है उसमें ध्यान सुनना, फास्फोरस क्या दे रहा होगा, अब डी ही बचा है, अरे फास्फोरस थर्ड सेल का है ना, तो वहां पे डी बचा हुआ है, तो इसका मतलब फास्फोरस ने डी दिया और ऑक्सीजन ने क्या दिया, पी ऑर्बिटल दिया। तो इस तरीके से आप यहां पे जवाब लिखेंगे कि यहां पर एक पी पाई डी पाई या d pi p pi bond मौजूद है, एक ये जो बॉन्ड है। ठीक, अगला देख लीजिए, इसी तरीके से सेम कहानी आपको बतानी है, सेम कहानी आपको बतानी, कर ले जाएंगे क्या, अरे कर ले जाएंगे क्या सर, ये भी तो ऊपर वाले की तरह है, एकदम सही। तो ऊपर वाले से जवाब आप चाहें तो लिख सकते हैं, ऊपर वाले की तरह ही तो है मेरे भाई, है ना। ओके, तो यहां पे भी जवाब ये आ जाएगा। अगला देख लेते हैं, ये बात नोट डाउन कर लीजिए, ये बात नोट डाउन कर लीजिए, ये मैं हटा रहा हूँ, ठीक है, समझ तो गए ही होंगे। अगला एग्जाम्पल है एक्स आई ओ थ्री का। एक्स आई ओ थ्री में आप क्या बोलोगे, जेनॉन के ऊपर एक लोन पेयर है और तीन इस तरीके से साइड एटम्स आकर के इस तरीके से लगे हैं, तो छह बॉन्ड टोटल बनाने, लेकिन एक लोन पेयर भी है। तो सुनना, अगर आपसे पूछा जाए कि यहां पर हाइब्रिडाइजेशन क्या है तो आप क्या कहोगे, जेनॉन के पास एक लोन पेयर और तीन साइड एटम, तो steric number four. Steric number four का मतलब क्या हुआ कि जेनॉन पर एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन है। क्या है, एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन है। और इस एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन में से ध्यान सुनना, तीन सिग्मा बॉन्ड बनाने के काम आ गए भाई, चार S P three hybrid orbital total निकलेंगे, जिसमें से तीन चले गए सिग्मा बॉन्ड बनाने में ऑक्सीजन के साथ, सिग्मा बॉन्ड। और ये जो हमारा लोन पेयर है ये S P three hybrid orbital के अंदर है, क्योंकि हमारा लोन पेयर और सिग्मा बॉन्ड यही दो चीजें होती हैं जो कहां से बनती हैं, हाइब्रिड ऑर्बिटल से बनती है, लोन पेयर और sigma, lone pair and sigma, ठीक है। तो आप बोलोगे S P three hybrid orbital के अंदर इनका लोन पेयर था। अच्छा जी, तो बात समझ में आ गई कि हमारे पास टोटल चार S P three hybrid orbital थे, तीन चले गए सिग्मा बॉन्ड बनाने में ऑक्सीजन के साथ, एक ने लोन पेयर रख लिया। तो भैया जेनॉन का पाई बॉन्ड कौन बनाएगा? अरे एस पी थ्री तो हो गया, तो बचा हुआ कौन है? डी। कितने कितने डी की जरूरत है? एक दो तीन, तीन पाई बॉन्ड बनाने हैं तो तीन डी की जरूरत पड़ेगी, तीन डी की जरूरत। डायरेक्ट जवाब दे सकते हो कि three d pi p pi bond होगा, जहां पे जेनॉन का क्या लगा होगा, डी ऑर्बिटल, है ना, और ऑक्सीजन का हर बार पी ऑर्बिटल ही लगा होगा। क्लियर है? Yes sir. S O two में देख लीजिए, एस ओ टू की बात करें तो ये लोन पेयर कहां होगा? आप कहेंगे sir S P two hybrid orbital के अंदर होगा, एकदम सही है, S P two hybrid orbital के अंदर होगा। अब मैं पूछूं कि ये पाई बॉन्ड किसने बनाया, तो ध्यान से सुनना, S P two hybrid orbital यहां पे है ना, एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन इनका निकला। अब सोच के देखो, अगर एस पी टू निकला इसका मतलब एक पी बचा हुआ है, भाई तीन पी टोटल होते हैं, एक पी सल्फर के पास बचा हुआ है, तो अब वो पाई बॉन्ड के फॉर्मेशन में जाएगा। देखना अब की बार सल्फर ने क्या दिया, पी ऑर्बिटल, तो लिखा जाएगा पी पाई। ऑक्सीजन ने भी क्या दिया, पी ऑर्बिटल, तो लिखा जाएगा p pi p pi. Oxygen तो हर बार पी देता है, ठीक है। सल्फर ने अब की बार पी दिया, कैसे पता चला कि सल्फर पे था एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन, तो एक पी बचा था तो उसने एक पी दे दिया यहाँ पे। लेकिन यहां पर आओ, अब एक पी चला गया, इसका मतलब क्या हुआ कि अब पी खाली नहीं है, तो सल्फर के पास अब क्या बचा, डी ऑर्बिटल, तो अपना डी ऑर्बिटल देगा सल्फर और ऑक्सीजन देगा अपना पी ऑर्बिटल, तो यहां पर हो जाएगा d pi p pi, d pi p pi. तो इस तरीके से यहां पे दोनों तरीके के पाई बॉन्ड मौजूद। अच्छा था ना, ओके। एस ओ थ्री के केस में सेम कहानी है, तीन सिग्मा बॉन्ड किसने बनाए होंगे, S P two hybrid orbital ने बनाए होंगे। तीन सिग्मा बॉन्ड, तीन सिग्मा बॉन्ड किसने बनाए थे भैया, S P two hybrid orbital ने। अगर यहां पे सल्फर पे एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन है, इसका मतलब है एक पी ऑर्बिटल सल्फर के पास अभी मौजूद है। तो मान लो ये वाला पाई बॉन्ड बनाने में उसने, सल्फर ने क्या किया, अपना पी ऑर्बिटल यूज किया और ऑक्सीजन ने भी अपना पी ऑर्बिटल यूज किया, तो p pi p pi bonding हो जाएगी। इस तरीके से सल्फर का अपना पी अब क्या हो गया, खत्म हो चुका है, है ना, क्योंकि दो तो चले गए हाइब्रिडाइजेशन में, एक ने पाई बॉन्ड बना लिया। अब क्या होगा बताइए, अब क्या होगा, अब सल्फर अपनी तरफ से डी ऑर्बिटल देगा, दोनों में अपनी तरफ से डी ऑर्बिटल देगा, और ऑक्सीजन दोनों में क्या होगा, अपनी तरफ से पी ऑर्बिटल देगा, तो d pi pi d pi p pi, ठीक है। तो ये दोनों क्या होंगे, डी पाई पी पाई होंगे। तो इस तरीके से आप जवाब निकाल सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे आप ये देख लीजिए, दोनों क्वेश्चन सेम सेम टाइप का ही है ना। दो क्वेश्चन यहाँ पे आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूं, आप एक बार देख लीजिए। Among the following ions the p pi d pi, ध्यान से सुनेंगे, लिखा है p pi d pi, p pi d pi का मतलब क्या है, पी तो चलो मान लिया कहां से आया होगा, सेकंड पीरियड एलिमेंट का होगा, लेकिन डी तभी संभव है जब वो थर्ड पीरियड एलिमेंट से ज्यादा का हो या थर्ड पीरियड एलिमेंट का हो कोई एटम, ठीक। अब सिंपल सा बात देखना कितना आसान दिया है, नाइट्रोजन ऑक्सीजन दोनों ही सेकंड पीरियड के, नाइट्रोजन ऑक्सीजन दोनों ही सेकंड पीरियड के, कार्बन और ऑक्सीजन दोनों ही सेकंड पीरियड के, तो ये तीनों कैंसिल हो गए, जवाब यही मार दो।
बोलो मामला समझ में आया क्या? तो देख रहे हो जब कॉन्सेप्ट सीखोगे तब आपको समझ आएगा कि क्या होगा जवाब, ठीक है। तो हर बार क्या दिमाग लगाना है, सिंपल सी बात कि भैया सेकंड पीरियड एलिमेंट होगा तो हमेशा वहां पे पी पाई पी पाई होगा, अगर दोनों ही सेकंड पीरियड के हुए तो। अगर यहां पर पाई बॉन्ड मौजूद है तो वहां पर पी पाई पी पाई ही होगा, यहीं पर पी पाई डी पाई होगा क्योंकि फास्फोरस के अंदर डी ऑर्बिटल आने का चांस हो पाएगा। अब की बार फिर वही सवाल है, है ना, डी पाई पी पाई का क्वेश्चन पूछा गया, ये देखो जवाब मार दिया। कैसे पता चला? थर्ड सेल थर्ड सेल या थर्ड पीरियड एलिमेंट देख लिया हमने। लेकिन यहाँ पे देखो नाइट्रोजन ऑक्सीजन, यहाँ पे जहां कहीं भी पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन दिखे ना, वहां पे आप क्या बोलोगे, दोनों ही सेकंड पीरियड एलिमेंट है, इसका मतलब पी पाई पी पाई ही होगा, उसके अलावा और कोई चांस नहीं है। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, प्रसन्न रहिए।